कि फिनिश्ट बस अब बस थोड़ा सही है यूर कैटी कैरी एन अटम बॉम अच्छा पेशेंट बोलता सरे काम किजिए आप रिपोर्ट मुझे देदी जिए मैं घर जाओंगा बोलता है घर आप पहुंचेंगे कैसे उसके पहले हाट अटाइक हो जाएगे अच्छा आपको क्या लगता है डॉक्तर को मालूम है कि हाट इटक कल होगा आज होगा उसको तो यह भी नहीं मालूं सेवेंटी है एटी है या नाइंटी है क्यों ऐसा बोला जा रहा है तुक्रियेट और फियर से क्या होगा फिर ऑपरेशन के लिए इमीडियेटली बहुत सा लोगों को इस तक बोलने का जरुवती नहीं हो तो इमीडियेट त्यारी हो जाता है हाट का सुनते उसके मन में ऐसे डर रहता है उसको जब्लॉक इस तो कल भी था ब्लॉक इस तो आज भी है कल तक तो मैं सारा ही काम कर रहा ता यह पेन तो मेरे को बड़े दिनों से मैं आप एक काम किजेगा आप करवड भी लेंगे ना तो हमको पूछ लीजेगा पेशेंट बोलता नहीं सब मैं तो घर जाओंगा पूछ आप रुकिए आपकी घर वाले से मैं पूछता हूं अच्छा घर वाले बाहर कौन-कौन वेट करने होगे सारा खांदान बेट सर रहा होगा वहाँ पर जाके क्या बोलना है कि पेशेंट इस बेरी क्रिटिकल एनी मुमेंट डाइज आप बोलो मैं बचाने की कोशिस करूं जाने दूं अच्छा आंसर क्या होगा वाइफ क्या बोलेगी कि जिन्दगी बर इन्होंने मेरे लिए कि आ है एक बेटा बड़ा समझदार होता है बोलता है कोलेटोल की ब्लॉकेज होता है इनका कोलेश्टोल ही है क्या करूँ की कोलेस्ट्रोल कम हो जाए ऐसा पूरा ऐसे हुआ मैं तो खाली एक बार्ष टेस्ट करना ने गया था और उसके बाद र picks are मेरे एक और पेशेन पेवलिए सर मे फिर बी ने कराया मैं नीकल आया मैं पुला आप निकले कैसे गोला मैं ने नहीं कराओंगा मुझे घर जाना है वो बोले नहीं आप घर भी नहीं पहुंचेगा मैं लिख के देता हूं मैं पहुंच जाओंगा हाथ 느낌이 टे दिया फिर भी ओजाने नहीं दिया में लास्ट बोला मैंने भोला देखो मैं करनें तयार हूँ फिर प्रॉब्लम है मेरे पैसे नहीं है अफ्टु तो कर वाद आध अचांड है इसमय और वॉला कोई problem नहीं आप घर चले जाओ पिर मैं जब घर जाने लगा तब फिर से बुलाया उन्होंने बोला अब आप एक बाद बताओ यह इतने पैसे आप कितने दिन में कठा कर सकते हो तब मैंने बोला देखी मुझे प्रॉपर्टी बेस के आना होगा दो महीना लगेगा फिर मुझे दो महीना उन्होंने टाइम दिया बोल आप कोई प्रॉब्लम निया दो महीने बाद यह आपको समझा रहा है ऑपरेशन कब रुख सकता है इस इस मैं यह नहीं बोलूँगा सारे जगे एक जैकली यह हो रहा है पर इसका ही कोछ छोटा मोटा रूप यह होस्पिटल का सिस्टम है पर एक बात मैं जानता हूँ हूँ होस्पिटल को यह चॉइस देना चाहिए पेशेंट को देखो दब्लॉखेगे सो मच सो मच सो मच इस आदा रीजन आप देखो क्या चाहते हो आप अगर अपने आपको बदलोगे तो ऑपरेशन रुख सकती है आप नहीं बदलना चाहते हो तो मैं ऑपरेशन कर करना पड़ेगा मैं जानता हूँ हाट की पेशेंट को मैं तीन चीज देखते दिखाऊं एक तो दवाईयां है एक बाइपास और एक एंजोप्लास्टी यह दवाईया मैं आपको एक पर संधाना चाहता हूँ दवाईयां क्या आता है और अनदर टैन मिनिस आइल टेख दे देखें क्या करता है इस वाट इस एक्षन ऑफ रविट्रेट क्या हुआ चूप चौड़ी हो गई ब्लॉकेज महीं की महीं रहे गई चूप चौड़ी हो गई चूप फैल गया फैलते क्या हो गया ब्लड सप्लाई बढ़ गई पेशेंट बोलता है मुझे अब कोई दिकत नहीं है पर यह दवाई का आफ्तर रहेगा आठ घंटे बाद तो आठ गंटे में एक इस और बीट्रेट देनी पड़ेगी एक पेशेंट मेरे को बोला मैं लेता हूं मैं मोनोट्रेट लेता हूं मैं बोला वह भी सॉर्वी ट्रेट का ही भाई है तो यह जितने भी सॉर्व दवाईयां बहुत सारे तरह के मिलती है एक होता हाट की ऑक्सिजन की जरुवत को कम कर देता है इसको बोलते बीटा ब्लॉकर टैल्सियम चैनल ब्लॉकर फिर एस इनिवीटर ऐसे करके बहुत सारी गोलिया हम लोग हाट की पेशेंस को दे सकते हैं I am not going to go into that detail कुछ ब्लड को पतला करने का दवाई भी देते हैं आपने देखा है नाम इको स्प्रीट, षा स्वरीन, और चलोमेज, लोंटने ओर जरुपिलेच, इस स्कयो देता है इस तरह की गोलियां हम लोग देते हैं थंचा, पतला करने के लिए इसके लिए गोलियां देने से भी पेशेंट ठीक क्यों और गोली दूंगा और एसिटी हो जाए तो एसिटी की गोली दूंगा नीज ना आये तो नेन की गोली दूगा अच्छा पता है यह बीमारी ठीक हो रहा है की नहीं हो रहा है कि I am not 18 मैं जानता हूं दवाई आज जरुवत है पर कल दवाई की जरुवत ना हो उसका बंदवस करना बहुत जरूरी है इसके पास चलते हैं यह एंजियोग्राफी क्या चीज़ होस्पिकल में जाते हैं एंजियोग्राफी करते हैं और यह एंजियोग्राफी मुझे पसंद इंट बॉडी फिलेफी इसे साथ इस ब्लाइन प्रोसीजिए ब्लाइन मतलब क्या आप गुसार दो यह अंदर जाती जाएगी और अगर अटर के तो पापस खिच के फिर से ट्राइब करना होगा मतला वह अंदर करे गई करेगा पूरे बॉडी को स्टैच करते हो लिखवा क्या होगा in accuracy about the report और उसके मात pressure from the cardiac doctors for the next operation patient को लगता मेरे को emergency हो गया बट emergency precipitate कराया जा करता है anyway angioplasty जो है यह दो operation दो चीज़ जो लोग करते हैं का अग्योप्लास्ट के वाइपर सज़री मैं अग्योप्लास्टी दो मिनीट अपर सम्झाना चाहता हूँ अग्योप्लास्टी एक्सेंट लगाते हैं सुना आपने ना एक रीग लगा देते हाट में ओट इस एक में एक्स्प्रेंग मोट इस पिछले 20 साल में यह जो एंग्योप्लास्टी है यह बार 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 इसको सब्सक्र बताया गया पहले आई पि बिलूनिग बिलून एंग्योप्लास्टी उसके बाद बहुत सारे तरह के आवी और इनज्योप्लास्टी आई औरी एक मेंदे और रेडियो अप्लेडर आया रेडियो एक्टिफ प्सिंट राइए द्रग कोटेड पर सब्सक्रेंट पर यह सारे के सारे फेल हुए हैं क्यों फेल हुए एक बार समझाना चाहता हूं देखिए बैलूनिंग क्या चीज़ है या याद है आपको एंजियोग्राफी के पकर तार अंदर गुसाई थी वह कहां तक गई थी हाट सक यहां तक तार आई थी इस तार के ऊपर यह बैलून रोता है इस तार को थोड़ा स पीचा जाती ब्लॉकेज में अभी इस बैलून में पानी डालना होता है यह बैलून ऐसा होता है इसमें पानी डालते बैलून फुल जाती है अच्छा पानी कैसे डालेंगे आपने होली में बैलून फुलाया एक सिरिंज से सिरिंज में पानी ले ले लो सिरिंज को दबा द जाएगे हंडेड हो जाएगी ब्लॉकेज तो बेलून में पानी डाला और सीरिंग से बापस पानी खिंच लिया जैसे पानी खिंच लिए तार को पकड़के बाहर निकाल लिया अंजयो प्लस्ती ओवर आपको समझा रहा क्या करना पड़ा यह तार यहां थी इसी को थोड़ा आगे किया बेलून डाला पानी निकाल लिया और बापस अजया ब्लॉकेज बापस आजाएगी नहीं आजाएगी इसके बार क्या लगता आपको यह लोहा या पत्थर नहीं यह लास्टिक है और जैसे बेलून निकाल लिया ब्लॉकेज बापस आने लगई थोड़े साल बाद यही काडियोलोजिस मान गये बेलूनिंग काम की नहीं है पहले क्लेम किया था बेलूनिंग एक बार कराओगे जिंदगी बर चलेगे फिर मान कश बाद का बिलून में पानी ढला तो ब्लॉकेज का हाँ चले जी साइड में आ गई जब बैलून सेब्लॉन निकाल लेंगे तो ब्लॉकरनों वापस आएगी यह लगा देते और foreign body के अंदर blockage बहुत जल्दी होती है, यह देखा गया, इस strength में 6 मेना एक साल में सारे block आजाती बापस, और यह जब बापस आने लगी, तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला, नहीं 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 आती है, नहीं आती है, थोड़े दिन बाद इन्होंने बोला, कि नह होने की coating चड़ाते हैं, तो वो spring के ऊपर coating चड़ा देते हैं, और वो coating चड़ा के लगा दिया, पर इसके बाद भी एक foreign body ही रही, इसमें वही का वही result आया है, अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a reblockage, इसके बाद है bypass surgery, एक बहुत बढ़ी surgery होती है, देखे bypass surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ, बहुत बढ़ा surgery है, एक पूरे chest को काटो, और इसको काट के इसको चापू से नहीं कटेगा, इसमें आड़ी से कटेगी, आड़ी समझते हैं, आपने marble fitting के बख़त एक देखा, गोल चक्का लेके घुनते हैं, ऐसा एक ल blood डाल के उसके चलाना होगा, and during this time the operation has to take place, but this operation is very complicated, लग अच्छा हो तब ठीक है, नहीं तो कुछ ना कुछ पिछले बार कितने साल लगी थी, आपको याद देखिए, एक y का जवाब सोच के देखिए, original tube में कितने साल में blockage होई थी, 20 से 40 साल, तो कितने speed रही, 2 से 4%, 6% पर year, और angioplasty के बाद अगर 2 साल में बापस reblockage होती है, तो कितने साल हो गई, 40% पर year, और bypass के बाद अगर 5 स पर year, जो tube originally 2% की blockage कर रही थी, वो अब operation की बाद, उसकी speed क्यों बढ़ गया, क्योंकि अब वो original, नहीं रहा, हमारी body को जब तक original रखो तब तक अच्छी बात है, हमारे prime minister ने भी दो दो वाइपस कराई है, एंजो प्लास की 5 स्टेंट लगाई है, पर मैं जानता हूं, उस चलो, बहुत बड़ा team लगेगा, हर आदमी के लिए इतनी बड़ी team नहीं भी लग सकती है, और इतना बड़ा operation नहीं भी कर सकते हैं ठीक से, पर मैं जानता हूं, अगर operation भी नहीं हमारी काम बन जाए, अगर हम lifestyle को ही change करके कर सकते हैं, तो हम operation क्यों, करवाएं, and this is what is the contention, never मैं heart के patient को एकी चीज़ समझाता हूं, कि blockage अगर reverse करना है, तो उसके लिए थोड़ा आपको accuracy करना होगा, what is this accuracy you understand, this is the accuracy, इस picture को आपने देखा है, इसमें accuracy लिखा है, कितना accuracy है इसका मतलब, मैं आपको समझाता हूं, यह drum है, यह drum में मैं पानी भरना चाहता हूं, और इसम पंदरा चीज़े, आब अधायी कितनी चीज़ बंद करने से लिए,